दोस्तों ये वीडियो पूरा देखना, आपकी ऐड 100% अप्रूव हो जाएगी, 100% एक्टिव हो जाएगी, 100% आपको बता दूं इंप्रेशन आएगी और साथ साथ में आपकी वीडियोस पे व्यूज भी आएंगे। ये वीडियो पूरा देखना, मैं पूरा ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ, हर सेटिंग बताने वाला हूँ, क्योंकि एक सेटिंग आपने गलती कर दी तो फिर हो सकता है आपके ऐड रन भी ना हो, एक्टिव भी ना हो या फिर अप्रूव ना हो, रिजेक्ट होने का चांस बढ़ जाता है। तो ये वीडियो आपको पूरा देखना है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी पहले दो ऐड लगा के रखे हैं, मतलब जो वर्किंग कंडीशन में है, तो मैं इसी वजह से आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि कैसे ऐड लगाते हैं वो आपको मैं सिखाने वाला हूँ। अगर बिल्कुल भी आप नहीं तो आपको इस बारे में नहीं पता होगा कैसे ऐड लगाते हैं। आज हम कौन सी ऐड सिखाने वाले हैं वो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। दो तरीके ऐड होती है, तो एक अलग से एक वीडियो आएगा, दूसरी ऐड के बारे में बताऊंगा, क्योंकि उस पर जरूर ज़्यादा सेटिंग करनी होता है और उसमें अप्रूवल मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। और साथ साथ में आज जो हम ऐड लगाने वाले हैं वो इसमें चांस ज़्यादा बढ़ते हैं कि अप्रूवल मिलना। और साथ साथ में कुछ एक ऐसा वीडियो मैंने बनाया है जहाँ पे इंप्रेशन शो नहीं हो रही है, व्यूज़ नहीं आ रहे, तो आपको कैसे सॉल्यूशन करना है इसके बारे में हमारा लास्ट वीडियो बना है, जाके देख सकते हो चैनल पे। और साथ साथ में अगर आई बटन में लिंक दे दूंगा तो आप वहां पे जाके भी क्लिक कर सकते हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता दूं, अभी तक वीडियो हमारा लाइक नहीं किया, लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। ऐसे वीडियो इस टॉपिक पे मिलते रहेंगे और भी बहुत सारे कैटेगरी वीडियो चैनल पर मिलते रहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएगा। तो चलिए चलते अपने टॉपिक की ओर। सर दोस्तों हम आ चुके हैं यहाँ पे जो कोई यूट्यूब का डैशबोर्ड है उस पर हम आ चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे कंटेंट में जाना है, मतलब कि आपके जो वीडियोस होगी उसमें जाना है और आपको उसमें सिलेक्शन करना है कि कौन सा वीडियो आपको प्रमोट करना है। तो चलिए यहाँ पे मेरा जो फर्स्ट वाला वीडियो है गूगल एडवर्ड का ही वीडियो है और उसी को मैं प्रमोट करने वाला। इसमें मैंने बताया है कि तो कैसे आप ऐड लगा के वीडियोस पे व्यूज़ ला सकते, बट जब एड्स एक्टिव हो जाते उसके बाद भी व्यूज़ नहीं आते तो क्या-क्या प्रॉब्लम आपको आ सकती है, मतलब क्या-क्या सॉल्यूशन है वो मैंने इस वीडियो में बताया है। तो अभी जो कल ही मैंने अपलोड किया तो ज़्यादा व्यूज़ भी नहीं आया, तो इसे थोड़ा मैं प्रमोट करना ज़रूर चाहूँगा। तो चलिए यहाँ पे आ, हमें करना कैसे है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो गेट शेयरेबल लिंक है उस पर आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि सबसे पहले तो आपको लिंक कॉपी करनी है। जो मैं अभी आज तरीका बताने वाला हूँ इसमें लिंक की ज़रूरत पड़ेगी। एक दूसरा तरीका भी है, आपको दो तरीके मिल जाएंगे, कौन से मैं आपको आगे बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ फिर से यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इस बार आपको प्रमोट पे क्लिक करना है। ये जो नए टैब में ओपन हो जाएगा, हमारा दूसरा फालतू का टैब है ये, और ये नए टैब में ओपन हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पे बता दूं दोस्तों कि आपका गूगल का गूगल एडवर्ड अकाउंट होना ज़रूरी है और उसी ईमेल से बना लीजिए जिस पे आपका यूट्यूब चैनल लिंक है, ठीक है। तो उसी ईमेल से आपका गूगल एडवर्ड बना लीजिए। मैंने ऑलरेडी इसी ईमेल से है तो रिडायरेक्ट हो जाएगा और मुझे कहीं और लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए यहाँ पर मैं गेट स्टार्टर पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट प्रोसेस आएंगी, यहाँ पे आपको सिलेक्शन करना होगा। ये हमारा वीडियो आ चुका है और दो ऑप्शन जो दिए इसमें से आपको इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैंने जैसे बताया, मैं आज जो तरीका बताने वाला हूँ वो ये फर्स्ट वाला, और इसमें क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पे क्लिक करते हैं तो बाय मतलब कि ये जब आप एड रन करवाते हैं तो उसके बाद एक स्किपेबल वाला ऐड आता है, आपको पता है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ साइड में, तो आपको यहाँ पे साइड में दिखेगा, ये देख लीजिए स्किपेबल ऐड। और ये जो स्किपेबल ऐड किसी भी वीडियोस पे आ सकती है, किसी के वीडियो पे आ सकती है, ठीक है। तो वो ऐड आएगी, उसमें जितनी भी सेकंड यहाँ पे ऐड चलेगी वो व्यूज़ में काउंट होता है, ठीक है। तो वो व्यूज़ में काउंट होता है। तो यहाँ पे अगर बाद में अगर कोई बंदा आपको आपकी वीडियोस नहीं पसंद आते तो स्किप कर सकते हैं, और कोई बंदा यहाँ पे अगर आपका वीडियो पसंद आ ही जाता है तो क्लिक करके भी अंदर वो यूट्यूब वीडियो में भी जा सकता है। बट यहाँ पे व्यूज़ वो भी काउंट हो गए जो ऐड चलती रहती है, ठीक है। और बंदा देखता है, स्किप नहीं करता, उससे पहले जो जितनी ऐड चल रही है थर्टी सेकंड कोई बंदा वेट करता है तो वो व्यूज़ में काउंट होता है, ठीक है। उससे ज़्यादा करता है थर्टी सेकंड अंदर अंदर स्किप कर देगा, शायद में भी यहाँ पे व्यूज़ में काउंट नहीं होता, बट थर्टी सेकंड के ऊपर का वीडियो देख लेता है, यहाँ पे ऐड देख लेता है तो वो व्यूज़ में काउंट होता है, ठीक है। तो उसके बाद स्किप कर सकता है और वो भी आपके यूट्यूब वीडियोज़ पे सीधा नहीं जाएगा। बट मन यहाँ पे विजिट जो लिखा है, विजिट एडवर्टाइजर, अगर वहाँ पे क्लिक करता है और वो जाएगा सीधा यूट्यूब वीडियो पे। बट वो कहाँ पे कैसे करना, मैं जैसे बताया कि लिंक कॉपी करने के लिए बोला रहा, तो यहाँ पे आपको नीचे पेस्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे अगर नीचे आप पेस्ट करेंगे, बंदा कोई क्लिक करता है तो कहाँ पे जाए, तो इसके लिए आपको यहाँ पे लिंक पे क्लिक करना होता है। ये लिंक ओपन हो जाएगी और सीधा मतलब यहाँ पे पेस्ट करनी होती है और ये लिंक उस पर डाइवर्ट कर देगा, ठीक है। बट यहाँ पे जो सेकंड वाला ऑप्शन कौन सा है वो भी मैं आपको इस वीडियो में ही बता देता हूँ। तो इसमें कोई बंदा थंबनेल देख रहा है, जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करके भी दिखा रहा हूँ आपको, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो तो देख लीजिए यहाँ पे एक वीडियो किसी का चल रहा है, ठीक है। उसके नीचे जो ऐड आ रही है इस तरह से ऐड आएगी और बंदा यहाँ पे देख के क्लिक करेगा तो वो सीधा यूट्यूब वीडियो में ऑटोमेटिक चला जाएगा और वो व्यूज़ भी काउंट हो गए, चाहे वो एक सेकंड वेट करे, दो सेकंड देखे, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, वो व्यूज़ में काउंट हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये दोनों डिफरेंट ऐड है, तो मैं आपको आज ये वाला सिखाने वाला हूँ, इस तरह से ऐड कैसे लगा सकते हैं स्किपेबल वाला। और ये जो ऐड है हम बाद में आपको सिखाए सिखाएंगे कि ये ऐड भी कैसे चलानी है, तो वो इस नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। आज जो हमें सीखना है इसमें, तो चलिए यहाँ पे ऑटोमेटिक वाला सेलेक्ट कर लिया और ये कुछ इस तरह से आ रहा है। चलिए यहाँ पे नीचे चले आते हैं और यहाँ पे मैंने जैसे बताया कि फिर से यहाँ पे मैं पेस्ट कर लेता हूँ लिंक उस वीडियो की जो कि हमने पहले कॉपी की थी। अब यहाँ पे दो ऑप्शन अवेलेबल है क्योंकि आपका ये ऐड कहाँ कहाँ चलाना है, यूट्यूब के अलावा कोई और चलाना है या नहीं। तो मैं चाहूँगा यार मुझे और कहीं नहीं चलाना, मैं यूट्यूब को सिलेक्शन करूँगा। तो चलिए ये आपके आप पे डिपेंड है कि आपको कहाँ पे दिखाना है। तो चलिए यहाँ पे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको लोकेशन सिलेक्शन करने बोला जा रहा है कि आपको ऐड कहाँ कहाँ दिखानी है। तो मेरा जो हिंदी का वीडियो है, मतलब हिंदी लैंग्वेज में वीडियो है, तो मैं जहाँ पे हिंदी चल रही वहाँ पे सिलेक्शन कर दूँगा। जैसे कि पाकिस्तान, नेपाल, अफगानिस्तान, बांग्लादेश सब कुछ है, लेकिन मैं यहाँ पे तीन ही सिलेक्शन करने वाला हूँ। और यहाँ पे भी सिलेक्शन कर लीजिए, यहाँ पे जो लैंग्वेज आप सिलेक्शन कर लीजिए, क्योंकि आपकी किस टॉप में जिस भी लिंक लैंग्वेज में वीडियो वो यहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हो। तो मेरा हिंदी है, जहाँ जहाँ भी हिंदी वीडियो चलेगी वहाँ पे ऐड दिखाई देगी। तो यहाँ पे इंग्लिश को मैं हटा लेता हूँ।
उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको दिखाना है किस किस को ऐड। तो यहाँ पे मैं फोर्टी फाइव के ऊपर को मुझे किसी को नहीं दिखाना है, क्योंकि आ, ये जो मेरा वीडियो है वो गूगल एडवर्ड का है। तो जाहिर सी बात यहाँ पे यूट्यूब पे काम करने वाले फोर्टी पॉइंट अंडर एज वाले ही होंगे, उसके ऊपर के मैं मैं भी नहीं हो सकते। तो उससे कोई मतलब ही नहीं, कोई देखेगा नहीं, क्लिक भी नहीं करेगा। अगर कोई ये वाला बंदा भी देखता है, किसी को पसंद आ जाता है तो वो क्लिक भी कर सकता है। तो आपको अपने हिसाब से करो। अननोन में मुझे कुछ नहीं इंटरेस्ट, तो इतने मैंने सिलेक्शन कर दिया। ये आप पे डिपेंड करता है, आप कैटेगरी वाइज आपको किसको दिखाना है किसको नहीं दिखाना, वो आप यहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे कर दिया और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आ जाता है किस कैटेगरी का वीडियो, वो आपको यहाँ पे सिलेक्शन करना है। तो मेरा टेक्नोलॉजी वाला वीडियो है तो मैं यहाँ पे ये वाले सिलेक्शन कर दूंगा। इसमें जो बंदा इस टॉपिक पे मतलब इस रिलेटेड वीडियोस देखता है उसको ऐड दिखाई दे। अगर आपका ब्यूटी के रिलेटेड है, फूड, होम, लाइफ, मीडिया के रिलेटेड है तो उसके हिसाब से आप सिलेक्शन कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब मेन बात आ जाती है यहाँ पे बजट की। अगर बजट आप बिल्कुल लो रखेंगे तो बहुत कम व्यूज़ आएगी और इंप्रेशन भी काफ़ी कम आएगी। इंप्रेशन कम आएगी मतलब कि व्यूज़ भी कम आएगी। अगर मैं देख लीजिए यहाँ पे 350 मैंने रखा है तो इंप्रेशन कितनी आ रही है, व्यूज़ कितने आएंगे। अगर मैं सिर्फ 50 कर लेता हूँ तो भी कितने आ रहे हैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे 50 में इतना डिफरेंट हो जाता है। अगर मैं 100 कर देता हूँ यहाँ पे तो भी कितना डिफरेंट हो जाता है वो यहाँ पे आप सिलेक्शन कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे 100 ही रखना चाहूँगा लास्ट बजट, लेकिन यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ डेली बजट है, मतलब कि आज का ये 100 रुपये का ऐड दिखाई देगा, फिर कल ऑटोमेटिक कट हो जाएगा। बट कट कहाँ पे होगा, आपके अकाउंट में बैलेंस होना ज़रूरी है। अगर यहाँ पे टूल्स पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा बिल पेमेंट में, आप जाके चेक कर सकते हो कितना पेमेंट है। तो मेरा 200 रुपये है ऊपर का है, मतलब यहाँ पे मैं दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे न्यू टैब में ओपन करके तो आपकी कंफ्यूजन, मैं न्यू टैब ही ओपन करूँ क्योंकि ये मैं उसी टैब में ओपन करता तो ये जो हमारा प्रोसेस है वो फिर से मैं स्टार्ट करना पड़ता, इसी वजह से मैंने न्यू टैब में ओपन कर रखा है। सो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे जो मेरा क्रेडिट मतलब बैलेंस अवेलेबल है 202 का अवेलेबल है, तो मैं सौ रुपये का बीट लगा सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और मैंने पहले यहाँ पे कुछ पेमेंट का भी ऐड चलाया हुआ है और पेमेंट आपको यहाँ पे ऐड करना है तो मेक पेमेंट पर क्लिक करके आप अपना एटीएम से पेमेंट ऐड करवा सकते हो। तो चलिए इसको बंद कर लेते हैं। और अब यहाँ पे मैंने डेली बजट 100 रखा है, अगर जितना ज़्यादा होगा उसके हिसाब से आपको व्यूज़ इंप्रेशन मिलेगी और यहाँ पे कॉस्ट भी अवेलेबल है, ठीक है। आप देख सकते हो कितने रुपये का ऐड वगैरह चलेगा। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आपको एक बार चेक करना कि बिल्कुल सही सही है, कुछ चेंजिंग करना है तो कर सकते हो, एडिट करके आप चेंजिंग कर सकते हो लास्ट में। अगर नहीं करना है तो आप कोई प्रॉब्लम नहीं, आप नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा जो व्यू मतलब कैंपेन स्टार्ट हो चुका, मतलब स्टार्ट तो अभी नहीं हुआ है, अभी पेंडिंग चल रहा है क्योंकि ये रिव्यू में जाएगा और बंदा मतलब जो एडवर्ड वाले टीम वाले हैं वो ये रिव्यू करेंगे इस वीडियो में कुछ गलत है या नहीं। और बिल्कुल सही से वीडियो होगा, जो कि टॉपिक कुछ टॉपिक पे आप वीडियो प्रमोट नहीं करवा सकते, उस टॉपिक में नहीं आता तो फिर ये एक्टिव हो जाएगा। और यहाँ पे भी लिखा है साफ तौर से कि कोई ये भी चेक होगा पॉलिसी वगैरह, जो पॉलिसी के अंदर आ जाता है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे मैं व्यूज़, यहाँ पे आप कैंपेन की जो नेम भी चेंज कर सकते हो, क्योंकि ये ये करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप मल्टीपल ऐड लगाना चाहते हैं तो आपको कंफ्यूज हो सकती है कि ये ऐड जो चल रही है वो किस वीडियो की है। तो मैं यहाँ पे मेरा जो गूगल एडवर्ड का हमारा वीडियो था तो मैं ऐड इसका नेम दे देता हूँ और सेव पे क्लिक करते हैं। तो ये मैंने दे दिया ताकि हमें पता चले कि ये उसी वीडियो का कैंपेन है। अगर कुछ चेंजिंग करना हो तो यहाँ पे ऑल कैंपेन पे हम क्लिक करके आपको दिखाते हैं मेरे कितने कैंपेन चल रहे हैं और मैंने यहाँ पे कैसे आ, मैं आपको वो भी दिखा रहा हूँ एक्टिव होने के बाद कैसे कुछ चेंजिंग होता है वो भी आपको मैं आगे दिखा रहा हूँ, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे मैंने पहले एक ऐड चला के रखी है, देख लीजिए आप। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ अभी जो एलिजिबल है, और यहाँ पे एलिजिबल मतलब कि आपका वीडियो बिल्कुल सही सही है, ठीक है। अगर पेंडिंग होता है स्टेटस में तो कुछ टाइम बाद एलिजिबल आ जाएगा, अगर नॉट एलिजिबल या फिर रेड कलर का कुछ आ जाता है तो फिर वो वीडियो प्रमोट नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो पेंडिंग लिखा है उसके जगह आपको एक्टिव देखने को मिलेगा, जब ये रन होना स्टार्ट हो जाएगा ऐड, उसके बाद एक्टिव देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो लिमिटेड लिखा है तो इसमें कुछ ही ऐड आएगी, क्योंकि ये मेरा एक पर्टिकुलर टारगेट है कंपनी पे, मतलब एम आई पे वीडियो है, तो एड्स ज़्यादा नहीं चलती है ऐसे टॉपिक पे, एड्स कम ही आती है, ठीक। लिमिटेड कुछ ही ऐड आएगी, ज़्यादा कुछ हमें स्किपेबल ऐड हमें देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है, अपनी अपनी ऐड नहीं चलेगी, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। डिपेंड करता है आपके कॉन्टैक्ट पे। तो यहाँ पे एक्टिव हो जाएगा, उसके बाद ऐड रन होना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे बता दूँ इंप्रेशन और व्यूज़ मेरा अभी भी इसमें स्टार्ट नहीं है, क्योंकि एक्टिव है फिर भी यहाँ शो नहीं करा। तो इसका मैंने एक वीडियो बना के रखा है कैसे ये सॉल्यूशन करना है, तो वो वीडियो आप जाके देख सकते हो। मैं साइड में थंबनेल दिखा दूंगा, या फिर हमारे दो तीन दिन पहले का वीडियो है, जाके आप देख सकते हो, वो वीडियो आपको अपने चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने जो स्किपेबल वाली ऐड लगा सकते हो, और दूसरी वाले ऐड कैसे लगानी है उसमें बहुत कुछ चेंजिंग करना है, बहुत कुछ ध्यान रखना है, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कैसे करना है। तो बस आज का वीडियो यही था, उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आपको जरूर पसंद आया। लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching, bye.